लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर देंगे। Dyslexia is a dash condition which impacts learners ability to dash. अपठन वैकल्य या डिसलेक्सिया जो है कैसी स्थिति है जो शिक्षार्थी की किस अवस्था को या किस क्षमता को प्रभावित करती है? तो पढ़ने की क्षमता को प्रभावित करती है, ये हमें पता है। डिसलेक्सिया रीडिंग डिसऑर्डर है। ईशान अवस्थी याद कीजिए, तारे जमीन पर मूवी में जो कैरेक्टर हैं, जिनके टीचर जो हैं वो बनते हैं आमिर खान, और बम बम बोले और वो सारे गाने हमने सुने, नहीं देखी है तो देख लीजिएगा। टीचिंग के लिए बड़ा एक अच्छा सा मैसेज है उस मूवी में, है ना। मूवीज के एग्जाम्पल मैं बहुत बार लेती ही हूँ। रीडिंग की अगर हम बात करें, और रीडिंग में डिसेबिलिटी या रीडिंग में दिक्कत होने की वजह से कई बार लिखने में भी समस्या हो जाती है डिसलेक्सिक बच्चे को, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। अगर रीडिंग का ऑप्शन ना हो तो राइटिंग के साथ भी हम जा सकते हैं, या रीडिंग एंड राइटिंग दोनों में दिक्कत आ सकती है, ये एक बेसिक सी बात है। डिसलेक्सिया क्या है? एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, है ना। न्यूरोलॉजिकल, न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर भी कह देते हैं इसको, कि कुछ हद तक इसमें हेरिडिटी भी जिम्मेदार है, कई बार कुछ फिक्स नहीं है, कुछ क्लियर नहीं है, हर केस में पता नहीं लग सकता, लेकिन हेरिडिटरी यानी जेनेटिक्स का भी रीजन हो सकता है, एनवायरमेंट का भी हो सकता है, डेवलपमेंटल, इसीलिए इसको न्यूरो डेवलपमेंटल हम कह रहे हैं, ठीक है ना। तो न्यूरोलॉजिकल यानी तांत्रिकीय जो है विकार कहेंगे इसको, और ध्वनियों को प्रतीकों के साथ जोड़ने में दिक्कत होती है, लिंक साउंड्स विद सिंबल्स, यानी फोनोलॉजिकल कनेक्शन बनाने में, फोनोलॉजिकल अवेयरनेस में प्रॉब्लम होती है कि किस वर्ड, किस साउंड के साथ कौन सा वर्ड बन पाएगा। जैसे डिसलेक्सिक बच्चा सौ को वॉज लिख सकता है क्योंकि रिवर्स राइटिंग की इसमें दिक्कत हो सकती है। न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर कैसे ब्रेन में हो सकता है, जो आपको ए ऐसे दिखता है, बच्चे को ऐसे दिखता हो जिसको डिसलेक्सिया है, है ना। आप बी ऐसे बनाते हैं, वो बी को ऐसे बना दे, है ना। डी और बी में बहुत दिक्कत होती थी बचपन में, जो थोड़ी सी नॉर्मल है। देखो ये कई बार क्या होता है, एक्वायर्ड भी होता है डिसलेक्सिया, और ज्यादातर केस में अगर हम बात करें तो वो न्यूरो डेवलपमेंटल प्रॉब्लम है जो जीवन पर्यंत रहता भी है। थोड़ा बहुत कम ज्यादा आप उसको कर सकते हैं, ऐसा नहीं है डिसलेक्सिया खत्म कर देंगे, क्योंकि जितने भी डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स हैं या न्यूरो डेवलपमेंटल की जब हम बात कर रहे हैं कि जो पता चल जाता है हमें जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है स्कूल में डेवलपमेंट के समय ही, शुरुआत के दस बारह साल से पहले ही जीवन के पता लग जाएगा। ऐसा नहीं है अचानक से कोई पच्चीस साल में पता लगा कि डिसलेक्सिया है, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। तो ये कोई सेंसरी या कोऑर्डिनेट बॉडी मूवमेंट वाला नहीं है, चलने फिरने फिरने वाला नहीं है, वो डिस्प्रेक्सिया हो सकता है, ठीक है। फिजियोलॉजिकल है यानी शारीरिक है, शारीरिक तो नहीं बट ये सोशलाइज विद पीयर्स में ऑटिज्म आ सकता है। तो ये कुछ कुछ हैं जो अगर ऑप्शन कुछ और होता तो आंसर बन जाता। तो ये न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है जिसमें समस्या होती है साउंड्स को सिंबल्स के साथ जोड़ने में, जैसे सौ, तो अब सौ को एस ए डब्ल्यू के साथ, साउंड को लेटर के साथ जोड़ने में दिक्कत होती है डिसलेक्सिक बच्चे को, सितारा, ठीक है बात। चलिए फिर।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। पढ़िए फटाफट से और जवाब दे दीजिए दीजिए किसमें, पोल में। फटाफट से जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर टू है, Alok shows the following behaviours, holding head in an awkward position when reading, squinting and rubbing the eyes frequently, redness, swelling of eyes, confusing letters, these can be symptoms of potential what? आलोक नाम का एक बच्चा है जो निम्नलिखित व्यवहार दर्शाता है। निम्नलिखित व्यवहार क्या है? पढ़ते समय सिर को अजीब स्थिति में पकड़ना, आंखों को बार-बार बंद कर रहा है, खोल रहा है, ऐसे खुजली कर रहा है, आंख लाल हो जा रही है, ठीक से देख नहीं पा रहा है। इसका मतलब बच्चे को देखने में समस्या है, विजुअल डिसऑर्डर है, है ना। कई बार बच्चा खड़े होकर देखेगा बार बार, क्लास में कोई बच्चा है जो खड़े होकर देख रहा है बार बार, कभी इधर देख रहा है, कभी टेढ़ा होकर देखने की कोशिश कर रहा है, यानी विजुअल प्रॉब्लम है बच्चे को। तो ऐसे बच्चे को या तो आप आगे बिठाइए और उसको सजेस्ट कीजिए कि वो आई टेस्ट कराए और पता लगे, पता लगे चाहे कि क्या समस्या है। पेरेंट टीचर मीटिंग में ये बात आप उसके पेरेंट्स के सामने भी रख सकते हैं। तो ये कोई ऑटिज्म नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि वो कोई आ, उसको सोशल कम्युनिकेशन में, बातचीत में दूसरों से समस्या हो रही है या वो बहुत अजीब सा व्यवहार कर रहा है, ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं है। रेपिटेटिव बिहेवियर है, ऐसा भी नहीं है, जो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर में होता है, जिसकी बात हम आगे करेंगे। कम्युनिकेशन डिसऑर्डर होता है, जैसे स्पीड स्पीच डिसऑर्डर कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर, एपीडी बोलते हैं कि सुन करके ठीक से प्रोसेस नहीं कर पाएगा बच्चा। या इसमें एक और चीज हम पढ़ते हैं डिसफेजिया, यानी बच्चे को भाषा समझने में, डिस्फेजिया को हिंदी में भी डिस्फेजिया ही कहेंगे, तो बच्चे को भाषा समझने में दिक्कत होती है, कम्युनिकेट करने में, कॉम्प्रीहेंड करने में, सुन के समझने में दिक्कत होती है। तो ये कम्युनिकेशन डिसऑर्डर भी नहीं है, क्योंकि बातचीत की दिक्कत थोड़ी है, ये है विजुअल प्रॉब्लम, यानी दृष्टि संबंधी विकार है या समस्या है बच्चे को कोई। लैंग्वेज कॉम्प्रीहेंशन प्रॉब्लम, एलपीडी जिसको हम कह देते हैं कि भाई लैंग्वेज प्रोसेसिंग डिसऑर्डर है, कि लैंग्वेज को प्रोसेस करने में दिक्कत है। इट्स नॉट अबाउट लैंग्वेज, यहाँ ये नहीं लिखा सिर्फ लैंग्वेज की दिक्कत है, लेटर्स की, नंबर्स की कुछ भी हो सकती है। और बच्चे की आंखें वो बार बार मल रहा है या फिर वो खड़े होकर के देखने की कोशिश कर रहा है, लाल हो रही हैं आंखें, कभी इधर देख रहा है कभी उधर देख रहा है, है ना। अब हम कब देखते हैं कि हम किताब को बिल्कुल पास ला के देख रहे हैं, दूर से देख रहे हैं, इसका मतलब विजुअल प्रॉब्लम है बच्चे को। तो दृष्टि बाध्यता हो सकती है किसी भी प्रकार में, या उसकी आईसाइट वीक हो सकती है जो जिसका उसे अभी पता ना हो। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, the term myopia is associated with which category of children. Myopia शब्द किस श्रेणी के बच्चों से संबंधित है? ये 2018 में ओटेट में पूछा जा चुका है, तो ऐसा नहीं आप ये सोचें कि ये कैसा क्वेश्चन है, बिल्कुल पूछा जा सकता है, है ना। बच्चे की जो इंक्लूसिव एजुकेशन है या LEARNING DISABILITIES हैं उसी के आसपास की बात है, ठीक। तो अगर हम देखें myopia is associated with which category of children, mentally retarded. Mentally retarded हम उन बच्चों को कहेंगे जिनका मानसिक स्तर जो है वो नॉर्मल से नीचे है, है ना। 25 आईक्यू है किसी का, 50 आईक्यू है, एमआर भी तीन तरीके के होते हैं, तो ये मेंटली रिटार्डेड नहीं है बच्चा, मानसिक रूप से पीछे नहीं है। मायोपिया किससे संबंधित होता है? हियरिंग इंपेयर्ड नहीं, सुनने में भी दिक्कत नहीं है, ये कोई सुनने की समस्या नहीं है। मायोपिया होता है विजन में, यानी देखने में समस्या, यानी विजुअली इंपेयर्ड है बच्चा, दृष्टि बाधित है बच्चा, है ना। मायोपिया को क्या कहते हैं हम? नियर साइटेडनेस कहते हैं, नियर साइटेडनेस।
नियर साइटेडनेस में क्या होगा, पास का तो सही दिखता है, दूर का देखने में समस्या होती है, है ना। तो इसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, जेनेटिक भी हो सकता है, एनवायरमेंटल रीजन भी हो सकते हैं कि किस तरह का एनवायरनमेंट रहा है, हम ठीक से वो एक सही डिस्टेंस पे कई बार नहीं पढ़ते। ओवर यूज ऑफ स्क्रीन हो सकता है, जैसे आजकल हम बच्चों को देखते हैं कि फ़ोन में या स्क्रीन का यूज़ बहुत ज़्यादा हो गया है, या अगर आपने ओपन एनवायरनमेंट बच्चों को खेलने कूदने का मौका ही नहीं दिया नेचुरल एनवायरनमेंट में, तब भी उसकी आईसाइट में समस्या आ सकती है बड़े होकर के, अगर बचपन में एक सही एनवायरनमेंट तो चाहिए ना। तो ये नियर साइटेडनेस या कहते हैं ना हम कि दूर की नज़र कमज़ोर है, तो नियर साइटेडनेस में ये मायोपिया में ऐसा होगा। तो विजुअली इंपेयर्ड बच्चा है, मायोपिया जो है विजन से संबंधित है, देखने से संबंधित है। ऑप्शन थ्री सही हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा फटाफट से। नीता एक बच्ची है, Neeta always forgets to add the carry over digit while doing additions. This is a feature of. Neeta एक बच्ची है, मान लीजिए हम सत्ताईस में से नौ को घटा रहे हैं, ठीक है जी, तो हमें क्या करना पड़ेगा, कैरी लेना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि सात में से नौ नहीं घटा सकते, तो वो जो हम कहते थे ना हासिल का एक लेना पड़ेगा हमें, है ना, तो सत्रह में से नौ घटाएंगे, ठीक है जी, तो फिर हम आठ बचेगा, वो सारी कहानी है हम जानते ही हैं। तो ये जो एक बच्ची है नीता, जिसको वो हमेशा भूल जाती है कैरी ओवर डिजिट को काउंट करना, या तो एडिशन में, यहाँ मैंने सब्ट्रैक्शन का बता दिया, एडिशन में भी सेम चीज होगी कि नौ और सात जो है आपके सोलह हो जाएंगे और हासिल का एक चला जाएगा, हम यहाँ ऊपर लिख लेते थे और दो एक, दो और एक तीन हो जाएगा, लिखते थे ना ऐसे, आज मुझे याद ही नहीं आ रहा था हिंदी में क्या कहते थे इसको, हासिल कहते थे। तो नीता हमेशा जोड़ घटा करते समय हासिल अंक जोड़ना भूल जाती है, वो भूल ही जाती है कि ये एक जो है हासिल का लिया था या कैरी ऑन किया था, ठीक है। तो ये कि, किससे संबंधित समस्या है, मैथमेटिक्स से संबंधित समस्या है। जब मैथमेटिकल कैलकुलेशन करने में समस्या हो बच्चे को, दैट मीन्स डिसकैलकुलिया है। डिस का मतलब ही है डिफिकल्टी, ये जो वर्ड है डिस, इसका मतलब है डिफिकल्टी, तो difficulty in calculation is known as dyscalculia, यानी गणना करने में जब समस्या है तो गणन संबंधी विकार कहते हैं इसको, डिसकैलकुलिया को। मैथ्स में जोड़ना घटाना कैलकुलेट करने में दिक्कत बच्चे को आ रही है, सिंपल बात है। डिस्प्रैक्सिया क्या है? डिस्प्रैक्सिया है मोटर स्किल्स से संबंधित। मोटर स्किल्स क्या होती हैं? पेन पकड़ के लिखने में समस्या हो सकती है क्योंकि वो कोऑर्डिनेट नहीं कर पाता है ना, मोटर एक्शंस जो है उसके गतिक कौशल जो है ग्रॉस और फाइन। डिसलेक्सिया आपको पता ही है रीडिंग डिसऑर्डर है। डिसग्राफिया क्या है? राइटिंग में दिक्कत हो सकती है बच्चे को। अच्छा, डिस्प्रैक्सिया के कारण भी कई बार लिखने में दिक्कत हो सकती है क्योंकि चलने फिरने, टाई बांधने, बटन लगाने में डिस्प्रैक्सिया में समस्या हो सकती है, और पेन पकड़ना भी एक तरह से एक मोटर स्किल ही है, फाइन मोटर स्किल्स में आता है। तो अगर डिस्ग्राफिया ऑप्शन में ना हो और लिखने की समस्या की बात करें तो डिस्प्रैक्सिया को आप राइट लगा सकते हैं, ठीक है ना, इतनी बात। तो यहाँ पे डिस्कैलकुलिया हो गया आंसर। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number five, LEARNING DISABILITY is caused due to which factors?
यानी जो अधिगम अक्षमता है, सीखने की अक्षमता है, वो किस फैक्टर से हो सकती है? हेरिडेटरी फैक्टर से, यानी आनुवांशिकता, कोई जेनेटिक कोडिंग में कुछ दिक्कत हो तो बच्चे को कोई LEARNING DISABILITIES हो सकती है, है ना। ऑटिज्म की अगर हम बात करें, हालांकि वो डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी है, या फिर अगर हम बात करें डिसलेक्सिया की भी तो उसमें भी कुछ हद तक जेनेटिक एस्पेक्ट भी हो सकता है। फिजियोलॉजिकल तो जेनेटिक या हेरिडेटरी फैक्टर हो सकता है, है ना। फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स, शारीरिक विकार, कोई, अ, अंग ही ठीक से डेवलप नहीं हुआ उसकी वजह से दिक्कत है, तो ये भी हो सकता है। एनवायरमेंटल फैक्टर, एनवायरमेंट में भी न्यूट्रिशन से लेके बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जिसकी वजह से कुछ एक डिसेबिलिटी क्रिएट हो जाए। अलग-अलग तरह की डिसेबिलिटीज हैं। तो ये चारों ही बातें सही हैं जो आप लोग सही जवाब दे भी रहे हैं।